आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं भारत के सबसे मुश्किल फरीक्षाओं के बारे में जिसमें उतीरण होना मुश्किल ही नहीं लगभग ना मुँखिन सा है ये एक्जाम सही माईने में बहुत मुश्किल हैं ओ पटक पटक के सरगिना दे नोलेज की वीवा रटा माई चड़ जाए चो बुखार कौफी से तू उतार घिस घिस के भेजा कले देज़दार यार रटा माई ओ रटा माई एक UPSC एक्जाम जी हाँ, UPSC की परीक्षा भारत की सबसे टफस परीक्षाओं में गिनी जाती है ये भारत सरकार के तरफ से आयोजित किया जाता है ये परीक्षा Civil Services जैसी की IAS, IPS और IFS के लिए है Administrative Service का ये एक्जाम सही में मुश्किल है और इसमें रिटन राउंड और वाईवाद दोनों ही होते है आंकडे के अनुसार हर साल भारत में लगभग 10 लाख छात्र ये परीक्षा देते हैं जिसमें कि सिर्फ 0.1 से 0.3 प्रधिशत लोग ही उतीर्ण होते है 2. AIMS PG की परीक्षा AIMS की परीक्षा के बारे में तो आप सबने सुना ही होगा क्योंकि ये मेडिकल का सबसे कठन और प्रसिद्ध परीक्षाओं में से है मगर क्या आप जानते हैं कि AIMS की PG परीक्षा और भी मुश्किल है जी हाँ, आपने बिलकुल ठीक सुना डॉक्टरी में PG की परीक्षा मेडिकल डारेक्टर के पोस्ट के लिए होती है जो की किसी भी विशे में स्पेशलाइजेशन के लिए है आप सुनके हैरान हो जाएंगे कि इसमें सिर्फ 124 ही सीट है और ये परीक्षा साल में दो बार की जाती है हैरानी की बात ये है कि इसमें 25 प्रदिशत सीट अंडरग्राजविट स्टूरेंट्स के लिए है और बाकी सीट्स आरक्षन वाले हैं आरक्षन में इतनी सीट्स जाने के कारण इस परीक्षा को मुश्किल बताया जाता है क्योंकि जनरल कैटिगरीज को बहुत कॉंपेटिशन करके अपने मेरिट पे एक सीट हासल करना होता है तीन, कैट इग्जाम कैट इग्जाम IAM के लिए होता है इससे कैंडिडेट भारत के टॉप मैनेजमेंट स्कूल में दाखिला ले सकते हैं इस इग्जाम में ज्यादा तर वर्बल रीजनिंग और एप्टिट्यूड टेस्ट पे ध्यान दिया जाता है ये इग्जाम अबजेक्टिव टाइप का होता है जिसमें कम समय में आपको ज्यादा से ज्यादा प्रॉब्लम्स सॉल्फ करने होते हैं CAT exam के score से आजकल सिर्फ IAM ही नहीं, बलकि अलग management schools भी candidate ले रहे हैं, मगर इसमें अच्छा percentile लाना बहुत ही मुश्किल है. 4. IIT-JEE exam IIT-JEE exam engineering candidates के लिए सबसे मुश्किल exam है. इस exam में दो rounds होते हैं, preliminary और mains. अगर आप preliminary round clear करते हैं, तभी आप main exam में बैठ सकते हैं. 12,00,000 शात्र परीक्षा देते हैं, जिसमें कुछ हजार ही main exam के लिए चुने जाते हैं. एक आंगड़े के अनुसार, इसमें selection 1-45 की ratio के अनुसार से होता है, जो की बहुत ही कम है. IIT की परीक्षा में negative marking होने के कारण, ये exam और भी tough हो जाता है. एसे तो आप जानते हैं कि IIT के college सिर्फ भारत में ही नहीं, पूरी दुनिया में मशूर हैं. 5. IES exam IES exam को भारत का सबसे toughest exam माना जाता है, ये भी भारत सरकार के द्वारा आयोजित किया जाता है, और civil service exam जैसा ही होता है. ये बहुत ही मुश्किल परीक्षाओं में से एक है, क्योंकि इसमें 4 rounds होते हैं, पहला attitude, फिर objective technical paper, written technical paper, और फिर interview. ये सब clear होने के बाद ही आप IES में सफर हो सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा लोग ये परीक्षाद देते हैं, क्योंकि इसमें काम अच्छा होता है, और पैसे भी बहुत मिलते हैं. 6. NDA exam NDA की परीक्षा Armed Forces की सबसे मुश्किल परीक्षाओं में से एक है, ये परीक्षा आप बारवी के बाद दे सकते हैं, परीक्षा objective type होती है, जिसमें aptitude और reasoning के सवाल ही ज्यादा तर रहते हैं, इसमें एक round physical fitness का भी होता है, आपके score के अनुसार आपको Army, Navy या फिर Air Force में नौ की आ गया है ताकि भावी officers mentally और physically fit हैं या नहीं, साथ, CLAT exam, CLAT की परीक्षा उनके लिए हैं, जिनहें कानून और न्याय फिवस्था में रुची है, ये law के परीक्षा है, आपको भारत के top 16 university में स्थान मिल सकता है, इस परीक्षा के score से आप अलग private university में भी दाखिला ले सक रखते हैं, एक आकड़े के अनुसार, आजकल 45,000 से भी ज्यादा प्रतिद्वन्दी law में रुची रखते हैं, हाला कि top university में seeds बहुत कम होने के कारण इस परीक्षा कुट टफ माना जाता है, इसकी परीक्षा दो घंटे की होती है जिसमें math, अंग्रेजी, logical reasoning and aptitude और legal reasoning के परीक्षा बहुत मुश्किल है और इसमें साथ विशे होते हैं, जिसे आपको clear करना होता है, final semester जिसे chartered analyst exam कहा जाता है, वे बहुत ही tough है और ये आपके आँख में आसू ला देता है, final exam clear करने के लिए आपको जी तोड मेहनत करनी परती है, और सवाल बहुत ही मुश्किल हो जाएंगे कि केवल 8 प्रतिशत candidate सी इस परीक्षा में सफल होते हैं, नो, net exam, ये exam UGC के द्वारा कुछ चनिंदा colleges में किया जाता है, इस परीक्षा के द्वारा आपको lectureship या फिर research करने का मौका मिल सकता है, ये परीक्षा इतनी मुश्किल है कि कुछ लोग इसे 4-5 बार को 10. Railway exam ऐसे तो लोग सोचते हैं कि Railway की परीक्षा आसान होती है, और इसे देने में कोई दिक्कत नहीं है, ये बास अच्छ है कि बाकी परीक्षाओं से Railway की परीक्षा आसान है, और आपको एक अच्छी सरकारी नौकरी भी मिल सकती है, मगर क्या आप जानते हैं कि इसे tough क्यों मा आप यकीन नहीं करेंगे कि हर साल 25 मिलियन लोग इस परीक्षा में बैठते हैं, जिनमें कुछ हजार ही चुने जाते हैं, इतने लोग इस परीक्षा को देते हैं, जो कि पूरे आस्ट्रीलिया की अबादी से भी ज्यादा है, इसलिए इसे भारत का एक tough exam माना जाता है, जह सवाल असान होते हैं, मगर देने वाले लोग किसी भी परीक्षा से बहुत ज्यादा होते हैं, तो ये था हमारा आज का टॉप 10 tough परीक्षा हैं, हमें comment section में बताएं कि आपको कौन सी परीक्षा सबसे ज्यादा tough लगी, और आप कौन सी परीक्षा देना चाहेंगे, ऐसे ही और नॉलिजवली वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक और सबस्क्राइब करना ना भूलें